चुनाव आने वाले हैं तो जाहिर सी बात है कई सारे चेंजेस, ट्रांसफॉर्मेशंस देखे जाने की उम्मीद थी जो इस बार संसद के विंटर सेशन में देखने को मिल रहे हैं। एक ऐसा ही बहुत बड़ा चेंज कल के दिन अनाउंस हुआ था निर्वाचन सदन यानी कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के अपॉइंटमेंट प्रोसीजर में। आइए जानते हैं कि वो चेंज क्या है। Ladies and gentleman, boys and girls, मैं हूं आपका दोस्त, host, educator, mentor Sanghi sir और आप सभी का स्वागत करता हूं reach UPSC पर। चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल बटन दबाएं ताकि आप कोई भी अपडेट ना मिस कर पाएं। तो इलेक्शन कमीशन के फंक्शंस जो है वो बहुत क्लियरली मेंशन्ड है कॉन्स्टिट्यूशन में। आप लोग शायद ये बात जानते हो कि चुनाव आयोग जो है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, यानी उस बॉडी के बारे में कॉन्स्टिट्यूशन मेंशन करता है कि ये बॉडी बनाई जानी चाहिए और इसके इस तरीके से फंक्शंस होंगे। लेकिन इसका अपॉइंटमेंट प्रोसीजर जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में क्लियर नहीं है, यानी कि इट इज नॉन ट्रांसपेरेंट। जब भी कोई चीज में ट्रांसपेरेंसी नहीं होती है तो उसे कन्वेंशनली देखा जाता है कि कैसे पहले होता था, हम भी उसी तरीके से करेंगे। तो जब वो ट्रांसपेरेंसी लाने की बात करी गई तो प्रेजेंट गवर्नमेंट ने appointment of chief election commissioner को, जो कि निर्वाचन सदन के मुखिया होते हैं, उनके अपॉइंटमेंट के लिए एक स्पेसिफिक बिल पास किया है जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में पास हो चुका है। अब इसको राष्ट्रपति जी का असेंट मिलना बाकी है। बिल का नाम है, जैसा कि आप देख सकते हैं, the Chief Election Commissioner and other Election Commissioners Appointment Conditions of Office and Terms of Office Bill 2023। दोबारा इस बिल का नाम देखिए, ये मेंशन करता है सीईसी जो मुखिया है chief election commissioner, उनके अंडर जो और इलेक्शन कमिश्नर्स होते हैं जो सीईसी के सपोर्ट के लिए होते हैं, उनके अपॉइंटमेंट के लिए, कंडीशंस ऑफ ऑफिस की ऑफिस में किस तरीके की परिस्थिति हो और टर्म्स ऑफ ऑफिस क्या टर्म्स रहेंगी, टेन्योर कितना रहेगा, सैलरी वगैरह, वो सारी चीजें इस बिल में मेंशन होती हैं। इस बिल को पास किया जा चुका है। अब राष्ट्रपति जी का असेंट मिलते ही ये बिल जो है ये एक्ट में तब्दील हो जाएगा। It provides for the procedure for appointment of CEC and the other two ECs, दो और इलेक्शन कमिश्नर्स के अपॉइंटमेंट का पूरा जो है प्रोसीजर यहां पे मेंशन्ड है। अब थोड़ा आपको संविधान पर लेकर चलते हैं और बताते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्या स्टेट करता है इलेक्शन कमिश्नर्स के बारे में। What does the Constitution of India state? जब इलेक्शन कमीशन की बारी आती है तो इलेक्शन कमीशन एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है और यह मेंशन्ड है आर्टिकल 324 में। Article 324 mentions about constitution of election commission.
इसी के सब आर्टिकल्स या ऐसा कहा जाए इसके जो क्लॉजेस हैं वो इस ऑफिस के कई सारे एस्पेक्ट्स यानी कि इस ऑफिस के दायरे को फिक्स करते हैं। एक एक करके मैं आपको बताता जाता हूं, ध्यान से सुनते जाइएगा। ये आर्टिकल्स क्या-क्या स्टेट करते हैं, आपका पूरा constitutional body election commission revise हो जाएगा। बात करते हैं आर्टिकल 324 क्लॉज 1 की। यह बात करता है फंक्शंस की इलेक्शन कमीशन करेगा क्या। इलेक्शन कमीशन का काम है पूरा इलेक्टोरेट तैयार करना, इलेक्टोरल रोल्स, कितने लोगों की आयु 18 वर्ष से ज्यादा हो गई है उन सबके जो है वोटिंग कार्ड्स बनाना, उसको कहा जाता है इलेक्टोरल रोल। जितने पुराने लोग हैं जिनकी मृत्यु हो गई है उनको रजिस्टर से निकालना। तो इस तरीके से इलेक्टोरल रोल्स तैयार करना। जो चुनाव होते हैं केंद्र के और राज्यों के, वो पूरी तरीके से इलेक्शन कमीशन करवाता है। Elections to parliament, state legislatures, यानी कि लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा, विधान परिषद, उसके बाद प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के दफ्तर के इलेक्शंस करवाए जाते हैं। ये प्रीलिम्स का क्वेश्चन है, आप ध्यान रखेंगे कि इलेक्शन कमीशन की रिस्पॉन्सिबिलिटी कौन से दफ्तर के इलेक्शंस करवाने के लिए है। President, vice president, Lok Sabha, Rajya Sabha, विधानसभा, विधान परिषद। फिर आता है आर्टिकल 324 क्लॉज 2। ये बात करता है, इसमें आता है chief election commissioner and such number of ECs as president may fix and appointment be subject to law made by parliament. इनका जो अपॉइंटमेंट है पार्लियामेंट द्वारा जो लॉ बनाया जाएगा उसके अनुसार होगा। यहां तो ये चीज देखिए लिखी हुई है, लेकिन पार्लियामेंट ने आज तक अभी से पहले कोई लॉ नहीं बनाया था, सो कन्वेंशनली चीज चल रही थी। फिर आता है clause 3, chief election commissioner will act as chairperson of election commission. जैसा मैंने बताया चुनाव आयोग के मुखिया है chief election commissioner, इनको सीईसी कहा जाता है और ये उसके चेयरपर्सन है। बाकी दोनों जो इलेक्शन कमिश्नर्स हैं वो कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है, उनको Appoint करा जाता है इन मुखिया के कहने पे। कल को chief election commissioner बोले कि मुझे और दो लोगों की जरूरत है तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया और दो लोग सीईसी के कहने पे Appoint कर सकते हैं। अगर ये बोले कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया सारे लोगों को हटा सकते हैं। Clause 4, provision to appoint regional commissioners to assist EC. Regional commissioners या अदर इलेक्शन कमिश्नर्स, जैसा मैंने आपको बताया सीईसी के कहने पे अपॉइंटमेंट प्रेसिडेंट द्वारा ही होगी और कोई नहीं कर सकता। Clause 5, service conditions for EC can be determined by law. जो सर्विस कंडीशंस है, क्या परिस्थिति रहेगी, किस तरीके से काम करना है, क्या क्या चीजें हैं, टेन्योर कैसा होगा, सैलरी वगैरह क्या होगी, ये सब कानून अनुसार जो कि पार्लियामेंट द्वारा पास किया जाएगा ऐसे बनेगा। So EC removal is similar to जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट, और सुप्रीम कोर्ट के जज को रिमूव करने का प्रोसेस होता है इंपीचमेंट, जो एक बेहद मुश्किल प्रोसेस है। So removal of other ECs on recommendation of chief election commissioner. बाकी के ईसीज इनके कहने पे हटाए जाते हैं और सीईसी को सुप्रीम कोर्ट के जज की तरह ही हटाया जाता है। और आखिरी है president governor providing staff on request of EC.
ईसी के रिक्वेस्ट पे प्रेसिडेंट या गवर्नर जो है इनको स्टाफ जो है वो अब वो जो है अवेलेबल करवाता है। ये आपके इंपॉर्टेंट क्लॉजेस हैं जो कि 324 में मेंशन्ड है और ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में chief election commissioner के ऑफिस के मुतल्लिक दिए जाते हैं। अब आते हैं की चीज पे जो है अपॉइंटमेंट का प्रोसेस। जो अपॉइंटमेंट का प्रोसेस आज तक चलता आ रहा था, इस बिल के पास होने से पहले जो चलता आ रहा था, जिसके तहत पिछले Election Commissioner Appoint किए गए थे, वो बेसिकली ऐसा था कि प्रधानमंत्री जो है, प्राइम मिनिस्टर या जो भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को चलाते हैं, चाहे वो जो पॉलिटिकल पार्टी हो उसके मुखिया हो, पार्टी प्रेसिडेंट जिन्हें बोलते हैं, या प्रधानमंत्री हो, ये एक नाम रिकमेंड करते थे राष्ट्रपति को, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को एक नाम रिकमेंड करते थे और प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया उन्हीं को chief election commissioner के तौर पे Appoint करते थे। तो CEC was appointed by the President of India on the recommendation of the Prime Minister. इनके रिकमेंडेशन पे राष्ट्रपति सीईसी को Appoint किया करते थे। ये जो प्रोसेस है ये एक नॉन ट्रांसपेरेंट प्रोसेस कहलाया गया सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के द्वारा इस साल यानी 2023 में। तो 2023 में इस प्रोसेस को एक नॉन ट्रांसपेरेंट प्रोसेस कहा गया। सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि प्राइम मिनिस्टर अपनी विम, अपनी मर्जी, अपने दिमाग के हिसाब से किसी को भी Appoint करे, यह चीज नहीं होनी चाहिए। इस वजह से सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट के तहत सिलेक्शन कमेटी का प्रस्ताव रखा कि आप एक सिलेक्शन कमेटी बनाएं। इस सिलेक्शन कमेटी में तीन मेंबर होंगे। पहले होंगे प्रधानमंत्री जो इस कमेटी के चेयरपर्सन होंगे, दूसरे होंगे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो जुडिशरी के मुखिया हैं, CJI, top most constitutional post है, और तीसरे होंगे लीडर ऑफ ऑपोजिशन, जो भी ऑपोजिशन के लीडर हैं या जो भी सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है उनके जो लीडर है या पार्टी प्रेसिडेंट है वो इस सिलेक्शन कमेटी के पार्ट होंगे। ये सिलेक्शन कमेटी जिस नाम पे पूरी तरीके से अग्री करेगी उसी नाम को रिकमेंड करा जाएगा राष्ट्रपति को और राष्ट्रपति उनको सीईसी बना देंगे। बिल्कुल फेयर है। सुप्रीम कोर्ट ने यह रिकमेंडेशन दिया था 2023 मार्च में एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई थी, उसके तहत उस जजमेंट को अप्लाई नहीं किया गया, that judgment was not applied. तो जो करंट अपॉइंटमेंट प्रोसीजर है वो ये है कि parliamentary laws provide for conditions of service, कि क्या सर्विस के कंडीशंस रहेंगी। As of now no law in force, अभी तक कोई कानून नहीं था। Appointments are made by the president and no mechanism for its independent appointment procedure exist. Independent appointment procedure exist अभी तक नहीं करता था। So effectively government in power, जो सरकार है पावर में, प्रधानमंत्री है, वो अपने हिसाब से चूज करते थे ईसीज और सीईसी को, ये चलता था।
अब जैसा मैंने आपको बताया, सुप्रीम कोर्ट ने एक जजमेंट के अनुसार क्या बोला, SC acknowledged the policy vacuum for 73 years. जब से कॉन्स्टिट्यूशन आया है तब से लेके आज तक, सन 1950 से 2023 तक वैक्यूम था। क्या वैक्यूम था कि committee on electoral reforms and the law commission ने रिकमेंड करा for committee consisting of PM, CJI and leader of opposition in Lok Sabha. ये तीन लोग होने चाहिए और ये तीन लोगों के द्वारा जो है नाम रिकमेंड करा जाएगा जिसके बेसिस पे आप अपॉइंट करोगे। तो वैक्यूम ये था कि यहां पे अपॉइंटमेंट का प्रोसेस ट्रांसपेरेंट नहीं था। So SC exercised its power under Article 142 for complete justice and established this appointing committee till Parliament enacts a law on this matter कि इस पे कानून बनाया जाए। This is something that should be done. लेकिन भारत सरकार जो अब कानून लाई है वो सुप्रीम कोर्ट के सजेस्ट किए गए अनूप बरनवाल केस से अलग है। अनूप बरनवाल केस था, इस पीआईएल जब फाइल हुई थी इसका नाम। सो इस प्रोसेस में जो सुप्रीम कोर्ट ने बोला था इसे निग्लेक्ट कर दिया गया। कैसे निग्लेक्ट किया गया कि ये जो कमिटी है इसका कॉम्पोजिशन डिफरेंट कर दिया। तो आइए देखते हैं कि जो नया कानून सीईसी के अपॉइंटमेंट के लिए आया है उसमें क्या-क्या प्रोविजंस हैं। उसके तीन प्रोविजंस आप लोगों को जानने हैं। पहला प्रोविजन यह कहता है कि सीईसी और ईसी को अपॉइंट करा जाएगा सिर्फ और सिर्फ उन लोगों में से जो कि सेक्रेटरी की रैंक या उसके बराबर की रैंक होल्ड कर चुके हैं। तो सरकार में सेक्रेटरी की रैंक होल्ड कर चुके हैं, ये तो पहला प्रोविजन है। ये चीज अब एक्सप्लिसिटली लिख दी गई है। पहले क्या था, पहले भी ऐसे ही लोग होते थे लेकिन कुछ फिक्स नहीं था। अगर ना हो तो आप कुछ क्वेश्चन नहीं कर सकते थे। आप कानून में लिखा है तो आपको पता है कि यही लोग अपॉइंट हो सकते हैं। दूसरा जो प्रोविजन है वो है कि एक सर्च कमेटी बनाई जाएगी जिसके मुखिया होंगे कानून मंत्री, लॉ मिनिस्टर और दो सेक्रेटरीज उनके साथ। ये जो कमेटी है ये पांच लोगों का नाम जो है वो प्रस्ताव में रखेगी। अब पैनल ऑफ फाइव पर्संस, इन पांच लोगों में जो है आपको एक इंसान को सीईसी अपॉइंट करना पड़ेगा। कोई भी एक इंसान जो है उसे सीईसी अपॉइंट करना पड़ेगा। ये पांच लोगों की लिस्ट जो है वो दी जाएगी सिलेक्शन कमेटी द्वारा या सर्च कमेटी द्वारा। सर्च कमेटी जो है सिलेक्शन कमेटी को रिपोर्ट देगी और ये सिलेक्शन कमेटी का कॉम्पोजिशन देखें, इसमें होंगे प्रधानमंत्री, leader of opposition in Lok Sabha and union cabinet minister to be nominated by the PM. ये तीन लोगों की कमेटी बनाई जाएगी, इसको सिलेक्शन कमेटी कहा गया है। इन तीन लोगों की कमेटी, सिलेक्शन कमेटी में जिस पांच में से एक नाम को सजेस्ट करेंगे उसको राष्ट्रपति जी जो है वो सीईसी अपॉइंट कर देंगे। इस तरीके से प्रोसेस चलेगा। तो this is the third provision. तो तीन प्रोविजंस आप लोगों को ध्यान रखने हैं। पहला प्रोविजन यह है कि सीईसी और ईसी जो है वो सेक्रेटरी के रैंक के होने चाहिए। दूसरा प्रोविजन यह है सर्च कमेटी बनाई जाएगी जिसके चेयरपर्सन लॉ मंत्री होंगे, दो और मंत्री होंगे वहां पे जो पांच लोगों का नाम रिकमेंड करेंगे। किसको रिकमेंड करेंगे? तीसरा प्रोविजन है सिलेक्शन कमेटी। सिलेक्शन कमेटी जिसमें तीन लोग बैठे हैं, प्रधानमंत्री स्वयं बैठे हैं उनके द्वारा Appoint करेगा। एक कैबिनेट मंत्री बैठे हैं और लीडर ऑफ ऑपोजिशन बैठे हैं लोकसभा के, उन साम, उन पांच, उनके सामने पांच नाम रिकमेंड करे जाएंगे जिसमें से एक को सीईसी बनाया जाएगा। This is the entire process. अब ये बिल जो है पार्लियामेंट में पास हो चुका है, तो ये New Bill के सारे प्रोविजंस हैं कि क्या है लॉ अभी का, प्लान आगे का क्या है जो भारत सरकार ने प्रपोज करा है और इस पे सुप्रीम कोर्ट का क्या कहना है। This is something that has been stated, ये चीज स्टेट करी गई है। एक बहुत महत्वपूर्ण यहां पे इनपुट है कि पूरी दुनिया में प्रोसेस कैसे होता है। भाई पूरी दुनिया में मैक्सिमम कंट्रीज डेमोक्रेटिक हैं आज की डेट में, तो डेमोक्रेसीज कैसे चलती है? इलेक्शंस के बेसिस पे। तो हर कंट्री में इलेक्शंस को कंडक्ट करवाने के लिए उनका एक चेयरपर्सन होगा, एक मुखिया होगा, एक कमिश्नर होगा, इंस्पेक्टर होगा, किसी भी नाम से कहिए। सो, जब हम इसकी बात करते हैं, when we talk about this, तो पूरी दुनिया में इलेक्शन कमिश्नर्स को Appoint करने का प्रोसेस भारत से बहुत अलग है। जैसे कि यूके, यूनाइटेड किंगडम जो है, ग्रेट ब्रिटेन, वहां पे हाउस ऑफ कॉमन्स है। हाउस ऑफ कॉमन्स जो है वो लोअर हाउस ऑफ पार्लियामेंट है, जैसे हमारा लोकसभा है उसी तरीके से उनका हाउस ऑफ कॉमन्स है। हाउस ऑफ कॉमन्स के सामने जो नाम प्रस्ताव रखा जाता है, जिस नाम को रखा जाता है, उन पे जितने एमपीज हैं वो सारे एमपीज वोट करते हैं, तब जाके वो एक इंसान Election Commissioner बन पाता है। मतलब एक बहुत मुश्किल प्रोसेस है। So house of commons approves the candidates, यानी कि अगर यहां पे मेजॉरिटी नहीं आई तो आपको नहीं बनाया जाएगा। यूएस में जो प्रोसेस है वो ये है कि पूरा सेनेट अप्रूव करता है। सेनेट यानी कि हर स्टेट के दो दो सेनेटर होते हैं, तो जो सेनेट है, 50 स्टेट्स है यूएस में, हर स्टेट के दो दो सेनेटर है, 100 सेनेटर्स, सौ, सौ में से मेजॉरिटी सेनेटर्स आपका नाम अप्रूव करेंगे, तभी आपको जो है chief election commissioner बनाया जाएगा। यह भी एक होलिस्टिक प्रोसेस है। साउथ अफ्रीका में तो खैर वो है ही नहीं constitution. President of constitutional court, representatives of human rights court and gender equality are involved. इतने सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं। और जापान का प्रोसेस तो बहुत ही अलग है। Central election management council appointment by the PM based on nominations by national diet and prefectural election management committee selected by prefectural assemblies. मतलब वहां के जो रिस्पेक्टिव एरियाज है उन सबके असेंबली मेंबर्स जो हैं वो चूज करते हैं। तो भारत का जो प्रोसेस है वो बहुत ज्यादा नैरो है, जिसमें कुछ ही लोग इन्वॉल्व होते हैं अपॉइंटमेंट में। बाकी दुनिया में अगर आप पार्लियामेंट के सामने एक नाम रखें, उस पर सबका आप देखें शो ऑफ हैंड से, आईज या नोज से अगर आप देखोगे तो वो एक सही तरीके से डेमोक्रेटिक प्रोसेस माना जाएगा। अब मैं आपकी राय जानना चाहता हूं, आप बताएं कि क्या ये अपॉइंटमेंट का प्रोसेस ट्रांसपेरेंट है या नहीं है। अगर नहीं है तो क्या होना चाहिए, कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइएगा। That would be all. Thank you so much. Bye everyone. Take care and all the best.